स्वागत है आपका वंडर टेक्निकल गुरु में। मैं साजिद अली। चलिए शुरू करते हैं।
गाइस आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि WhatsApp के कुछ ऐसे फीचर्स जिनके बारे में आपको नहीं पता है। जी हाँ, आज हम आपको सिखाएंगे स्मार्ट WhatsApp कैसे यूज़ करते हैं। WhatsApp तो सभी यूज़ करते हैं, लेकिन जो उनके सारे फीचर्स को जानते हैं और उनका इस्तेमाल करते हैं उसे हम स्मार्ट WhatsApp और स्मार्ट यूज़र कहते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आपको बताते हैं WhatsApp के ऐसे ही कुछ खास फीचर्स के बारे में। क्या आपको मालूम है कि आप अपने WhatsApp से किसी से भी दुनिया के किसी भी लैंग्वेज में चैट कर सकते हैं? जी हाँ, WhatsApp के इस फीचर्स का इस्तेमाल करके आप दुनिया के किसी भी लैंग्वेज में आप किसी को रिप्लाई दे सकते हैं या उसकी बात को समझ सकते हैं WhatsApp में ही। तो गाइज़ इसके लिए हमें सबसे पहले WhatsApp पे चलना होगा। तो हम आपको ले चल रहे हैं अपने WhatsApp पे और फिर लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। तो गाइज़ अब हम आ गए हैं अपने WhatsApp के ऐप पर। अब हम आपको इसमें लेके चलते हैं कि कैसे हम दुनिया के किसी भी लैंग्वेज में किसी से चैट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम WhatsApp की टाइप मैसेज वाले बॉक्स को ओपन करेंगे। अब हमें आप यहाँ से ध्यान दीजिए, आप देख रहे होंगे एक ऑप्शन, सबसे पहले इमोजी, उसके बाद जी I F sticker जो आते हैं, उसके बाद सेटिंग, और उसके बाद ये जो आपका बना हुआ है जी और र हिंदी में, इस पे आपको क्लिक करना है। अब ये आपका ओपन हो गया ये ट्रांसलेटर। अब आपको इसमें टाइप करना है, यहाँ पे जो ब्लिंक कर रहा है जहाँ हिंदी लिखा हुआ है सेलेक्ट, और ये ऑटोमेटिक जिस लैंग्वेज में आपको ट्रांस ट्रांसफॉर्म करना है उस लैंग्वेज में ये ट्रांसलेट हो जाएगा ऑटोमेटिक। जैसे कि मुझे यहाँ पर लिखना है I am Sajid, okay. अब देखिए यहाँ पे मैंने जैसे ये सेलेक्ट किया है कि हिंदी, तो ये ऊपर क्या लिख कर आ रहा है, मैं साजिद हूँ, ओके। उसी तरह अगर आपको ये ट्रांसलेट करना है, ये चीज़ नहीं चाहिए आपको, इंग्लिश में चाहिए, यहाँ लिख दीजिए साजिद है, my name Sajid, my name is Sajid. Okay, by default ये साजिद को S A J I D में कन्वर्ट कर दिया। यहाँ पे आप इसको करेक्ट कर सकते हैं, my name is Sajid. Okay, तो इस तरीके से आप किसी को भी कोई मैसेज सेंड कर सकते हैं। जैसे कि अब सपोज कीजिए हमें किसी को मैसेज लिखना है, टाइप करना है इंग्लिश में how are you, H O W, how are you. Okay, मैं, मुझे इंग्लिश आती है लेकिन मुझे सामने वाले को हिंदी में ये चीज़ भेजना है, ठीक है। अब ये देखिए, ये मुझे कहाँ से हिंदी में मैंने लिख दिया, क्या हाल है। अगर सामने वाला उर्दू समझता है तो यहाँ से मैं उर्दू में आप कैसे हो उर्दू में, और यहाँ से मैं सेंड कर दूँगा। ये आ गया, हमने आप, हमने भेज दिया आप कैसे हो। मुझे ये सामने वाला भेजा है I am busy I call you later. मुझे ये इंग्लिश इसकी समझ में नहीं आ रही, मुझे देखना है कि ये कहना क्या चाहता है, इसलिए मैं इसको कॉपी कर लूँगा और यहीं टेक्स्ट बॉक्स में आकर फिर गूगल ओपन करूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूँगा। अब ये उर्दू में आ गया, मैं बाद में आपको फ़ोन करता हूँ, या फिर ये आपको उर्दू नहीं समझ में आ रही है, हिंदी में, हिंदी में लिख दीजिए, मैं बाद में फ़ोन करता हूँ। That's it. कितना इजी हो गया हमारा WhatsApp यूज़ करना। इसे कहते हैं स्मार्ट WhatsApp यूज़ करना। जी हाँ, तो सिर्फ हिंदी इंग्लिश नहीं, आप दुनिया के किसी भी लैंग्वेज में, चाइनीज़ में, चाइनीज़ में कन्वर्ट हो गया। आपको किसी और लैंग्वेज में चाहिए, अरबिक में चाहिए, अरबिक में। आपको किसी और लैंग्वेज में चाहिए, आप यहाँ से सेलेक्ट कीजिए। बंगाली में चाहिए, बंगाली में। आपको किसी और लैंग्वेज में चाहिए, आप किसी भी फ्रेंच में, आपको फ्रेंच में चाहिए, आप फ्रेंच में कन्वर्ट कर सकते हैं। That's it. कितना आसान है हमारा WhatsApp यूज़ करना इस फीचर के साथ। इसके साथ साथ हम आपको कुछ ऐसे ट्रिक बताने वाले हैं, जैसे अगर आप किसी को कोई भी text star text A B C D और स्टार टाइप कर देते हो तो ये देखो, ये ध्यान से देखो, ये चीज़ ये फिर बोल्ड में आ जाएगा। यहाँ पे दिख रहा है ना बोल्ड में, यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये चीज़ हमने इसमें नॉर्मल टाइप के यहाँ बोल्ड हो गया। सेम चीज़ अगर हम टेंडल या अंडर स्कोर लगाकर ए बी सी डी और यहाँ पे अंडर स्कोर जैसे ही हमने लगाया, ये देखिए ये इटैलिक हो गया। जैसे अंडर स्कोर हटाया मैं इटैलिक से नॉर्मल हुआ और अंडर स्कोर जैसे ही मैंने लगाया ये इटैलिक हो गया। दूसरा फीचर ये, किसी को स्टैंडर्ड लैंग्वेज में लिख कर भेजना है तो। तो गाइज़ आज का वीडियो ये कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।